ओम गणेश, हर हर महादेव। karmkand by anand pathak में आप सभी का एक बार पुनः मैं स्वागत करता हूं। और स अष्टांग या फिर स अष्ट अंग सहित प्रणाम, नमस्कार, नमन, वंदन, प्रार्थना, भक्ति जो भी है, मतलब साष्टांग प्रणाम सीधा ही अगर हम कहें इस तरीके से तो, तो साष्टांग प्रणाम का महत्व हमारे शास्त्रों में इतना है कि एक तो इससे एक हम अगर कहें कि हमारे संस्कारों के अनुसार माता, पिता, गुरु, ब्राह्मण, गौ माता और देवालय या इष्ट देवता अर्थात भगवान, चलो मान लीजिए बाकी सारे को छोड़ के माता, पिता, गुरु और भगवान, इन चार को भी समावेश करें तो साष्टांग प्रणाम करने का ही विधान है। और धीरे धीरे हमने इस साष्टांग प्रणाम का त्याग किया और वो त्याग किया तो उससे न केवल एक प्रार्थना, वंदन, प्रणाम, नमस्कार सिर्फ इन चीजों पर असर नहीं हुई, बल्कि हमारे शरीर के ऊपर भी इत-, अ, इसका बहुत ही गंभीर असर हुआ है। और वो कैसे है, क्या है, आज इस विषय और वीडियो के माध्यम से आपको श्रवण कराऊंगा। और मैं अपेक्षा भी रखता हूं कि यह वीडियो देखने के बाद, या फिर मैं ये कहूंगा, आपको सजेस्ट करूंगा, सदैव देश काल के अनुसार समय देखकर या फिर देश काल के अनुसार हो सकता है कहाँ, अ, कहीं पर अगर हम दर्शन करने जाए, अ, कहीं हम अपने माता पिता, गुरु या मतलब जिन्हें हम ज़्यादा अधिक रिस्पेक्ट देते हैं उन्हें नमस्कार करें, तो वहाँ फिर जगह कम हो सकती है, अधिक हो सकती है, या कोई ऐसी सिचुएशन हो सकती है कि वहाँ साष्टांग नमस्कार नहीं भी कर सकते हैं, तो फिर क्या करें, आज इस विषय वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जैसे संस्कृत में लिखा है कि पद्भ्याम कराभ्याम जानुभ्याम उरसा शिरसस्तथा मनसा वाचा दृष्टिया प्रणामोष्टांगम उच्यते। अर्थात पद्भ्याम अर्थात हमारे पैर, कराभ्याम अर्थात हाथ, जानुभ्याम अर्थात घुटने वाला हिस्सा, उरसा अर्थात हृदय वाला भाग, शिरसस्तथा अर्थात मस्तक, मनसा अर्थात मन से, वचसा अर्थात वाणी से, और दृष्टिया अर्थात हमारे आंखों से। जब हम पूरे साष्टांग जमीन पर लेट जाते हैं तो इन आठ अंगों का सीधा स्पर्श धरती माता को होना चाहिए। इसे कहते हैं अष्टांग या फिर इसे कहते हैं साष्टांग नमस्कार। अब आप खुद सोचिए कि साष्टांग नमस्कार करने से भगवान तो सदैव खुश होते हैं, भगवान सदैव प्रसन्न होते हैं, इसमें तनिक भी संदेह की शंका नहीं है। और आपने देखा होगा कि जो साधु संत सन्यासी आदि जो सारी ये परंपराएं हैं, मंदिर से लेकर जो बड़े ऐसे मतलब साधु संत महात्माएं हैं या फिर जिनको इसका ज्ञान है, वो सदैव देखिएगा वो साष्टांग नमस्कार ही करेंगे, वो शॉर्टकट में नमस्कार नहीं करेंगे।
अब इसका हमारे शरीर के ऊपर कैसे असर होता है, तो प्रातः काल, खास करके प्रातः काल जब सुबह सुबह नित्य कर्म आदि हम अपना कर लेते हैं, उसके बाद अगर हम साष्टांग नमस्कार करते हैं, और उसमें भी इसीलिए शायद कहते हैं कि बारह बार सूर्य नमस्कार करने से पूरा शरीर अच्छा रहता है, जिसको एक योग के रूप में समावेश किया है। लेकिन अगर साष्टांग नमस्कार को भी आप पूरे वैज्ञानिक तरीके से देखें तो हमारे शरीर के आठ अंग जो सीधे जमीन को स्पर्श करते हैं, धरती माता को स्पर्श करते हैं, और ऐसा खड़े होकर लेटना, फिर लेटे हुए खड़े होना, तो एक प्रकार से यौगिक क्रिया ही हो जाती है। तो अगर इसको हमारे बच्चों को या आने वाली पीढ़ियों को या युवावस्था में अगर इसकी एक परंपरा बना दी जाए कि प्रतिदिन सुबह कहीं मंदिर में नहीं तो कोई बात नहीं, घर के ही मंदिर में, घर के ही भगवान के सामने, अपने माता पिता के सामने अगर साष्टांग प्रणाम करने की परंपरा शुरू हो जाए तो शरीर भी स्वस्थ रहेगा, भगवान भी बहुत खुश होंगे, इसमें कोई संदेह या शंका रखने की आवश्यकता नहीं है। तो एक प्रकार से यौगिक क्रिया भी हो जाती है, योग समान भी क्रिया हो जाती है। दूसरी प्रकार से अगर हम कहें तो शास्त्रों के वचन अनुसार भगवान को एक प्रॉपर तरीके से, एक बहुत ही रिस्पेक्टफुल तरीके से प्रणाम, नमस्कार या वंदन भी हो जाता है। अब यहाँ पर यह लिखा है कि अगर हो सकता है, जैसे मैंने कहा कि देश काल अनुसार हर जगह पर तो ये नहीं हो सकता कि चलो हम लेट जाए और ऐसे ही साष्टांग नमस्कार कर लें, तब लिखा है कि मनसा, मन से, दोनों हाथों से नमस्कार करके मन से बहुत ही अच्छे तरीके से प्रार्थना करनी चाहिए, हृदय से, हृदय में भगवान का भाव रखकर प्रार्थना करनी चाहिए। और तीसरा वाचा अर्थात तो वाणी से एक विनम्रता या फिर गुणगान, भगवान के गुणगान गाना या एक विनम्र वाणी का प्रयोग करना, शब्द का प्रयोग करना, ऐसे भी आप विशेष भाव से नमस्कार कर सकते हैं अगर देश काल के अनुसार साष्टांग प्रणाम करने में समर्थ नहीं है तो। अब आजकल क्या हो गया है, तो सबसे पहले आप ये सारी चीजें नोटिस कीजिएगा, गौर कीजिएगा। आजकल ये चीजें ये हो गई है कि जैसे ज्यादातर लोग जो है वो घुटनों को नमस्कार करते हैं, अर्थात को पैरों को भी नहीं छूते हैं। पैरों को भी छुए तो भी थोड़ा अच्छी बात है, लेकिन कोई पैरों को भी नहीं छू रहे हैं। अभी तो ऐसे घुटने को नमस्कार किया और ऐसे ही हो गया, और जल्दबाजी में फटाफट से नमस्कार करके, प्रणाम करके, वंदन करके, नमन करके ऐसे ही निकल गए। तो ये कौन सी परंपरा है? और उसी प्रकार से मैंने एक वीडियो बनाया था और शास्त्रों में कथन है कि एक हाथों से भगवान को नमस्कार करने से दोष लगता है। तो जैसे हम कई बार कई रास्ते से गुजरते हैं तो मतलब मंदिर आएंगे या देवालय आदि आते हैं तो हम वैसे हॉर्न बजा के नमस्कार करते हैं, या एक हाथ है ऐस, ऐसे एक हाथ से हम वाहन चलाते हैं, एक हाथ से हम नमस्कार करते हैं। तो ये सारी परंपरा शुरू हो गई। तो हाँ, हर जगह मंदिर है रास्ते में तो जरूरी नहीं है कि हर जगह खड़े रहो, साष्टांग नमस्कार करो, ऐसे ही प्रणाम कर लीजिए, स्मरण कर लीजिए, हो गया। लेकिन नित्य दैनिक पूजा में अगर आप बचपन से ही या युवा अवस्था से ही या बाल्यावस्था से ही इसकी परंपरा की शुरुआत करेंगे, बड़े होकर आपको शारीरिक पीड़ा का मतलब किसी भी प्रकार से सामना नहीं करना पड़ेगा, यौगिक क्रिया हो जाए हो जाएगी। और उससे भी ज्यादा अधिक महत्वपूर्ण ये बात है कि भगवान आपके ऊपर खुश रहेंगे। और इसीलिए बहुत सारे ऐसे संप्रदाय है, आप गौर कीजिएगा, देखिएगा, यहाँ मैं नाम नहीं लूंगा, जो साष्टांग नमस्कार बारह बारह बार करते हैं, आठ बार करते हैं, पांच बार करते हैं, सात बार करते हैं। और इसीलिए हर प्रकार से वो शरीर से लेकर तन मन धन हर एक प्रकार से वह सुख शांति और समृद्धि का उपभोग कर रहे हैं। तो कहने का तात्पर्य यही है कि जहां पर भी आपको लगे माता पिता गुरु और देव आदि, और जहां आपको लगे कि नहीं यहाँ हमें अवश्य ही साष्टांग नमस्कार करने चाहिए, तो साष्टांग नमस्कार ही करने चाहिए, ना कि घुटनों को नमस्कार करने चाहिए, ना ही कोई नई प्रकार की कोई स्टाइल लेकर नमस्कार करने चाहिए, अन्यथा वह दोष के पात्र है। विस्तार में आप सोचिएगा, इन आठ अंगों का भूमि स्पर्श होना कितना शरीर के लिए स्वस्थ होता है। तो ये था आज का एक बहुत ही संक्षिप्त लेकिन बहुत ही महत्वपूर्ण विषय। अगर आपको यह विषय वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी का चिन्ह दबाजिएगा। बहुत जल्द मिलते हैं नए विषय और वीडियो के साथ। ओम गणेश, हर हर महादेव।